हरे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? I believe आप सब बढ़िया होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके SPOUSE Aapko Shaadi ke Liye Kese Propose Karenge, ठीक है। तो बहुत आ, मतलब ये वैसे तो करा हुआ है टॉपिक, लेकिन इस अकॉर्डिंगली नहीं करा है, इस तरीके से हमने नहीं करा है। तो आज हम इस तरीके से भी देखेंगे कि वो आपको शादी के लिए कैसे प्रपोज़ करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम भगवान का नाम लेंगे, अपनी एनर्जी को क्लेंस करेंगे, फिर आपके लिए दो कार्ड्स आएंगे, उन दोनों कार्ड्स में से आप एक कार्ड सेलेक्ट करेंगे एंड फिर आप अपनी रीडिंग देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम भगवान का नाम लेते हैं। ठीक है, <clears throat> दो कार्ड्स आए हैं आप लोगों के लिए। एक है right now pile one and pile two है your path. So pile one देख लीजिए, मैं पढ़ देती हूँ आप लोगों के लिए। Stay in the present and don't get too far ahead of the flow. You'll soon trust that nothing more will come than can be handled each moment. ये भी बहुत अच्छा कार्ड है, आप देख सकते हो। मुझे यहाँ से पेशेंस की वाइब ज़्यादा आ रही है राइट now card से, पेशेंस की और राइट एक्शन की, right decision, right action, right timing, ठीक है, पेशेंस, काफ़ी ये एनर्जीज आ रही हैं। Your path pile two. Dear Lord, help me trust that there is a plan far beyond what I can see through my fears and illusions. तो यहाँ से सीधी सीधी होप की एनर्जी आ रही है, बिलीफ की एनर्जी आ रही है, एक करेज की भी एनर्जी आ रही है, ठीक है। तो यहाँ से ये एनर्जीज आ रही हैं, your path. बहुत अच्छी एनर्जीज़ हैं, बहुत अच्छे कार्ड्स हैं, आप देख सकते हो, आप जहाँ से भी अट्रैक्ट हो रहे हो, कौन सा आपको अपनी ओर ज़्यादा खींच रहा है कार्ड, ये किस कोटेशन से आप ज़्यादा प्रभावित हुए हो, देख लीजिए। अगर आपने अपने बर्थ मंथ के अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है तो हम देखते हैं।
ध्यान से सुनिएगा। जनवरी, फरवरी, मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। ठीक है, ये आपके बर्थ मंथ हैं। अब आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पायलवान। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। Let's see आपके SPOUSE Aapko Shaadi ke Liye Kese Propose Karenge। आज की रीडिंग में हमें देखने वाले हैं। सबसे पहले हम भगवान का नाम लेंगे, फिर उसके बाद रीडिंग को शुरू करेंगे। ठीक है, एक साथ लेते हैं प्रभु का नाम। हम्म, ठीक है। <laughs> ओके, ठीक है। हम्म, कार्ड्स बहुत ही प्यारे आए हैं आप लोगों के लिए अगर एक तरीके से देखा जाए तो, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप राइट now है, ट्रस्ट है, इंट्यूशन है, ठीक है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, लिमिटलेस है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, नाइट ऑफ सोर्ड्स है। तो काफ़ी अच्छे कार्ड्स आए हैं यहाँ पर अगर एक तरीके से देखा जाए। आपके SPOUSE आपको कैसे और कब आपको प्रपोज़ कर सकते हैं ना, ये आज की रीडिंग में हम देखना चाह रहे हैं। तो अगर आपके आने से पहले उनकी लाइफ देखी जाए, जो कि ये दिखा रहा है, ये शो यहाँ से हो रहा है कि आपके आने से पहले उनकी लाइफ में ना मतलब ऐसे होता है ना कि बस मुझे यही करना है, बस इससे ज़्यादा नहीं। मुझे जैसे यहाँ पे लिमिटलेस का कार्ड है, आप बस उतना ही करोगे, आपको मतलब अपने थोड़े से भी कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना, आप बस चार दीवारी में खुश हो, बस। इससे आगे आपको नहीं देखना कि इसके आगे भी कोई प्रकृति में सुंदरता हो सकती है। थोड़ा सा मतलब एक्सप्लोर नहीं करना, बस अपने सेट के रूल्स में ही रहना है, जो कि कुछ हद तक अच्छे होते हैं, लेकिन कभी-कभी बंदिश भी बन जाते हैं ना। तो आपके आने से पहले उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा ही होगा सिचुएशन कि वो ज़्यादा इतना इंटरेस्ट नहीं शो करते होंगे ना लाइफ में, थोड़ा बहुत भी आ, थोड़ा सा केयर फ्री होने का, थोड़ा सा इंजॉय करने का, थोड़ा सा एक फ़न एनर्जी उनकी लाइफ में होगी ही नहीं। मतलब अगर काम है तो काम, सिर्फ सीधा घर, घर से सीधा काम, काम से सीधा घर, घर से सीधा काम, मतलब इसके बीच में बहुत कम ही वक्त निकला करेगा अपने साथ, बहुत कम वक्त। तो लेकिन आपके आने के बाद उनकी ज़िंदगी में ना उनको उनकी लाइफ की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। मतलब फिर ये नहीं होगा सिर्फ काम से सीधा घर, घर से सीधा काम नहीं, फिर ये बीच में भी होगा कि आपसे बात भी करनी है, आपसे मिलना भी है, आपको खुश करने के लिए बहुत कुछ कुछ छोटी छोटी एक्टिविटीज़ भी करनी है। और आपके आने से इनकी लाइफ में इनके खुद के परिवार के साथ रिलेशंस बहुत अच्छे होंगे। ये भी चीज़ मुझे यहाँ से नज़र आती है कि आपके आने से इनकी इनकी लाइफ में आ, इनके खुद के रिलेशंस बेटर होंगे, तो इनकी लाइफ की एक्सपेंसिवनेस अच्छी होगी। इनफैक्ट इनका ना भगवान पर भी बिलीफ बढ़ने लग जाएगा आपके आने से, क्योंकि ऐसा होता है ना, एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ ही आपकी प्रेयर्स को, आपके नीयत को सच्चा रखता है। अगर आपके एक भगवान पे पूरा स्ट्रॉन्ग बिलीफ है तो आपकी नीयत भी अच्छी रहती है, साफ़ रहती है, साफ़ सुथरी रहती है। तो जो कभी आप प्रार्थना किसी के लिए करते हो तो वो पूरी भी होती है, है ना। किसी के लिए बोला है यहाँ पर, क्यों? क्योंकि आप काफ़ी दूसरों के लिए भला करने की सोचते हो। कभी-कभी आप दूसरों के लिए जो प्रेयर्स करते हो वो पूरी हो जाती हैं, कभी कभी जो दूसरों को आप हीलिंग प्रोवाइड करना चाहते हो, भगवान वो उस प्रार्थना को पूरा करते हैं। तो आपके प्रेयर्स, कहते हैं ना, आपकी प्रेयर्स की शक्ति को देखकर, जिसमें भगवान की विशेष कृपा होगी, आपका एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ देखकर भगवान पर, उनकी लाइफ में बहुत अच्छे बदलाव आएंगे। इनफैक्ट आपके आने से पहले जो वो थोड़े थोड़े से परेशान हुआ हो जाया करते थे छोटी छोटी बात पर, तो आपके आने के बाद उनकी ज़िंदगी में एक शांति आएगी, एक शांति आएगी और वो खुश रहना सीख जाएंगे। उनकी लाइफ में एक ना, कह रही हूँ ना कि एक क्वालिटी अच्छी हो जाएगी उनकी ज़िंदगी में। तो वो आपको कब propose Karenge? जब वो ये सब चीज़ें नोटिस करेंगे। और जब वो ये चीज़ें नोटिस करेंगे कि आपने आकर उनकी ज़िंदगी में इतना बदलाव किया है, आप हमेशा उन्हें एक राइट एडवाइस देते हो, क्योंकि आप एक राइट एडवाइस देने वाले भी बनोगे उनके लिए, एक अच्छे गार्डियन भी बनोगे आप उनके लिए। तो आप उनको राइट एडवाइसेस जो दिया करोगे, आप उन्हें जो इमोशनली अपनी प्रेयर्स से हील करा करोगे, आप इमोशनल सपोर्ट उन्हें जो करा करोगे, उनके इमोशंस को समझा करोगे, उनकी लाइफ में उनके रिलेशनशिप्स को बेटर करने की उनको सपोर्ट और उनको हेल्प किया करोगे। जब वो ये सब चीज़ें इतनी सारी देखेंगे, जब ये बदलाव सिर्फ उनको नहीं उनके आसपास के लोगों को भी उनमें नज़र आएगा और वो बोलना शुरू करेंगे कि यार तू पहले से बदल गया और तू पहले से बहुत अच्छी हो गई है, बहुत अच्छा हो गया, ऐसा क्या, लेकिन जैसा भी है अब हमें बहुत अच्छा लगता है। जब इनको खुद के लिए कॉम्प्लीमेंट्स ऐसे मिलने लग जाएंगे ना, या जब इनको खुद में बदलाव ऐसा अच्छा नज़र आएगा, तो ये एक भी ऐसा पल नहीं छोड़ने वाले जहाँ कोई आपको चुरा के इनकी नज़रों से इन सामने ले जाए, इनकी नज़रों के सामने से आपको कोई चुरा के ले जाए, ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं उस चीज़ को कर पाएंगे। ये चाहेंगे कि उसी क्षण आपको propose कर दें शादी के लिए डायरेक्ट, लेकिन आउट ऑफ रिस्पेक्ट वो ये जानना चाहेंगे कि क्या आपके दिल में भी वो प्यार है जो प्यार इनके दिल में आपके लिए बना है, हुआ है, जागा है। वो हर तरफ से यही जानना चाहेंगे। और हो सकता है कि वो डायरेक्ट आपसे पूछ लें, आपको डायरेक्ट बोल भी दें कि उन्हें आपसे प्यार हो गया है, क्योंकि ये इंसान ऐसा नहीं लग रहा छुपाएगा, बहाने बनाएगा, डिले करेगा या करेगी, ऐसा नहीं है। जो है साफ ज़ुबां पे है, बिल्कुल साफ।
ठीक है ना? और देखिए, जिस इंसान की नीयत साफ़ होती है ना, भगवान भी उसकी हेल्प करते हैं। जिस इंसान की नीयत ही साफ़ नहीं है, भगवान भी उसकी क्या हेल्प करेंगे? फिर भी भगवान इतने दयालु, कृपालु होते हैं कि उसको ये ज्ञान दिला देते हैं कि भाई अपनी नीयत साफ़ कर। तो भगवान तो कभी किसी को दंड देते ही नहीं है, भगवान तो कृपा करते हैं। तो एक तरीके से जब वो आपसे हो सकता है ये बात पूछें, उनका दिल चाहे कि अब मैं नहीं रह पा रहा हूँ, अब मुझे ये पूछना ही पड़ेगा, क्योंकि तभी मेरे दिल को शांति मिलेगी, तभी मेरे मन और दिल को शांति मिलेगी कि क्या आपकी हाँ है या ना है। और जब ऑब्वियसली आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे, आपकी जब उन पर, उनके लिए हाँ आ जाएगी तो वो इतने खुश हो जाएंगे, वो इतने खुश हो जाएंगे, इतने ज़्यादा जिसकी कोई लिमिट नहीं होगी, जिसकी कोई लिमिट भी नहीं होगी। मतलब उन्हें ऐसा लगेगा उनकी लाइफ में ये तो चमत्कार ही हो गया, क्या थी उनकी ज़िंदगी और क्या हो गई उनकी ज़िंदगी। तो उन्हें विश्वास हो जाएगा कि भगवान जब सब कुछ सही करने के लिए आते हैं ना, तो सब कुछ सही करके जाते हैं, सब कुछ। फिर वो एक भी चीज़ ऐसी नहीं छोड़ते कि कुछ सही नहीं है। हमें भी ठीक कर जाते हैं, हमारी ज़िंदगी को भी ठीक कर जाते हैं। तो उनका एक बिलीफ भगवान पर भी बढ़ जाएगा, उनका बिलीफ प्यार पर भी बढ़ जाएगा, उन्हें जो आपसे प्यार हो जाएगा, इसलिए वो आप पर आंखें बंद करके ट्रस्ट कर, कर करेंगे। उन्हें पता है आप उनके अंदर तक की फीलिंग्स को जानते हो। आपकी साथ जो बातें उन्होंने कभी शेयर नहीं करी होंगी ना, वो बातें आप अपने आप जानोगे, वो फीलिंग्स हो सक, देखो ऐसा नहीं है ना कि हम एग्जैक्ट बात किसी की जान जाएं, लेकिन हम फीलिंग्स को समझ सकते हैं, है ना, हम फीलिंग्स से कनेक्ट हो सकते हैं। तो जब आप इनकी फीलिंग्स को अंदर तक जान जाओगे ना, तो इनको झटका लगेगा कि यार मतलब ना मैं इससे कभी मिला, ना मेरी इससे कभी बात हुई, ना मैंने कभी इससे कुछ शेयर करा, बट फिर भी ये मेरे इतने डीप इमोशंस को कैसे जानती हैं, कैसे जानते हैं। तो इन्हें ना धीरे धीरे ना मतलब आपकी बातों पर, आपके विश्वास पर, आपकी एडवाइसेस पर ट्रस्ट होने लग जाएगा। और जब आप इनको हाँ बोल दोगे शादी के लिए, शादी के लिए जब आप इन्हें हाँ बोल दोगे, तो मतलब आप समझ लीजिए कि इनका जो विश्वास होगा ना, बिल्कुल सातवें आसमान पर चढ़ जाएगा कि अभी उस विश्वास को कोई ना चकनाचूर भी नहीं कर सकता, इतना स्ट्रांग हो जाएगा इनका आप पर बिलीफ। ठीक है, ऐसा नज़र आ रहा है। कैसे वो आपको propose कर सकता है? पहले तो मुझे ऐसे ही लग रहा है कि वो आप बहुत रिस्पेक्टफुल वे में वो आपको propose Karenge. मेरे ख्याल से वो पहले ही अपने परिवार को बता कर रखेंगे कि उन्हें किससे प्यार है, ठीक है। और जैसे होता है ना ऑफिशियली डिक्लेयर कर देना कि फाइनली अभी वो आपके, आपसे ही शादी करेंगे, डिक्लेयर, डिक्लेरेशन। तो पब्लिक डिक्लेरेशन भी होगा पूरा फैमिलीज़ के सामने या पूरे कम्युनिटी के सामने हो सकता है, जो भी group of people, friends, family जो भी है, जहाँ भी वो कंफर्टेबल होंगे, वो with respect, with full respect के साथ आपको शादी के लिए propose Karenge. लेकिन इससे पहले ऐसा हो सकता है कि वो प्राइवेटली आपसे पूछें कि क्या आपकी हाँ है या आपकी ना है, क्या आप इनसे प्यार करते हो या आप इनसे प्यार नहीं करते हो। तो हो सकता है कि वो आप से एक प्राइवेट मीटिंग में मिलें, ठीक है। और जिस दिन हो सकता है आपसे पूछे ना कि क्या आपको इनसे प्यार है कि नहीं, वो मीटिंग बहुत लंबी चल सकती है, उसमें ये मतलब थोड़ा घबरा भी सकते हैं। आपने कभी उनका वो साइड नहीं देखा होगा जो आप उस दिन देखोगे जब ये आपसे ये जानना चाहेंगे। मतलब इतनी घबराहट, इतना डर, इतना नर्वसनेस, एक मतलब कहते हैं ना सीना स्ट्रॉन्ग करके भी आए हैं लेकिन मन ही मन में डर भी लग रहा है, अटक रहे हैं, बट सीधा बोलने की कोशिश कर रहे हैं और सीधा बोल भी देंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। इनको अंदर ही अंदर से ये मालूम तो होगा कि आप भी इनसे प्यार करते हो, बट आप से ये ये चीज़ भी बोलेंगे कि अगर मन में कोई डर है तो पहले उस डर को निकाल दो बाहर, तब मुझे आंसर करो। कभी कभी क्या होता है ना, हमारे मन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं और हम उसका सही से आंसर नहीं कर पाते जो आंसर हमें करना पड़ करना चाहिए। तो कभी कभी हमारे आंसर्स भी चेंज हो जाते हैं ये सोच के कि अगर मैंने हाँ कर दिया तो फिर क्या आगे होगा। मतलब ये कहते हैं कि एक बार अगर तुम्हारी हाँ है ना फिर तो मैंने तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ना है, लेकिन अगर एक बार ना है ना तुम्हारी तो फिर मैं तुमसे कभी नहीं पूछूंगा, कभी नहीं पूछूंगी, कभी तुम्हें मतलब उस नज़र से नहीं देखूंगी, कभी तुम्हें उस नज़र से नहीं देखूंगा जिससे कि तुम मेरी वजह से अनकंफर्टेबल ना हो, तुम्हारी ज़िंदगी मेरी वजह से ना रुके। तो आप ये समझिए एक मेच्योरिटी है, एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट है इस इंसान के वर्ड्स में भी और एक्शंस में भी। तो ये कुछ इस तरीके से आपको प्राइवेटली और पब्लिकली propose Karenge और एक बहुत ही गंभीरता के साथ, मतलब बहुत सीरियसनेस के साथ। ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा मतलब बहुत फैंटेसी या फिर बहुत ज़्यादा रोमांटिक नहीं, बहुत सीरियस, मतलब जिसमें हो सकता है आपको इनकी आंखों में एक नमी भी नज़र आए, नमी, नमी, कंपैशन। जिसकी आंखों में करुणा, प्यार होता है ना, उसकी आंखों में नमी ज़रूर होती है। वो नमी आपको उस दिन पहली बार इनकी आंखों में नज़र आएगी।
और हल्की सी मुस्कुराहट चेहरे पर, थोड़ी सी सैडनेस के साथ। वो ये झलकारी होगी कि अगर आपने हाँ कर दिया तो मतलब समझ लीजिए खुशी के आंसू, ना कर दिया तो उन आंसुओं को छुपाना पड़ेगा कि उन आंसुओं में छिपा हुआ दर्द आपको ना दिख जाए। ठीक है, तो हो सकता है इन्हें ऐसा लगे कि कभी इन्हें आपसे प्यार हो गया और आपको इनसे ना हो, तो इनको ये डर होगा कभी ये वन साइडेड तो नहीं है ना, ऐसे ये चीज़ का इनको डर होगा। कोई हिडन फीलिंग देखें इनकी आपको लेकर, मैं देखना चाहती हूँ। बहुत अच्छी रीडिंग आई है, अगर एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये रीडिंग बहुत अच्छी है। ठीक है, मतलब ये ऐसे होंगे कि अगर इनके सामने कोई कुछ बोल नहीं पाएगा, अगर इन्होंने आपको चुन लिया ना तो बस चुन लिया, फिर कोई ये नहीं कर सकता कि क्यों चुना, किससे पूछ के, नहीं, चुन लिया तो चुन लिया बस। तो इसीलिए ये सब चीज़ें ना होएं, पहले वो अपने आसपास के क्लोज्ड वंस को बता के रखेंगे, उनकी फैमिली, उनके फ्रेंड्स, कि वो बाद में कोई क्वेश्चन उठा इकट्ठे ना करें, बाद में कोई डाउट्स क्रिएट ना करें, पहले ही जान लें कि उनके दिल में कौन है। ठीक है, तो वो पहले ही बता के रखें कि बाद में कोई बतंगड़ क्रिएट ना हो। डिटैचमेंट, मुझे ऐसा लगता है कि उन्हें ऐसा लग, लगेगा, उन्हें बस एक बात का डर होगा। देखिए आप हाँ करो या ना करो ठीक है, हाँ कर दी तो बढ़िया, लेकिन ना ना अगर वो जैसे सोच रहे होंगे ना उनके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें कि अगर आपने ना कर दी, अगर उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उन्हें इस बात का डर होगा कि फिर दोबारा वो कभी आपका चेहरा नहीं देख पाएंगे, वो दोबारा कभी आपसे मिल नहीं पाएंगे, और वो इसके बिना कैसे रह पाएंगे। देखो रह तो लेता है इंसान, लेकिन उससे आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल होता है, ये बहुत मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए, क्योंकि जो इमोशंस अटैच होते हैं वो डिटैच करने थोड़े मुश्किल हो जाते हैं। तो आप समझ लीजिए आपसे मिलना, आपको देखना, आपसे बात करना भी उनके लिए इतना ज़रूरी हो जाएगा, उनके लिए उनकी एक आदत हो जाएगी, एक वो कहते हैं ना कि डेली रूटीन में आ जाएगा कि बस ये तो करना ही है, ये तो करना ही है। इतने ज़रूरी हो जाओगे आप उनके लिए, इतने ज़रूरी। तो बहुत ही प्यारी रीडिंग आई है ना ये, बहुत अच्छी रीडिंग है। मैं कुछ मैसेजेस देखती हूँ।
बहुत अच्छी रीडिंग आई है। आज थोड़ी लंबी रीडिंग करने की कोशिश करी है जिससे कि <laughs> थोड़ा ज़्यादा कार्ड्स निकालने की कोशिश करी जिससे कि आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा पता चले, है ना। मोर अट्रैक्टिव, आपके स्पाउस काफ़ी अट्रैक्टिव हो सकते हैं, बातों से भी और दिखने से भी। पाँव से लेकर आसमां तक सिर्फ पैर ही नज़र आते हैं। <laughs> तो आप में से कोई बहुत लंबू हो सकता है, बहुत लंबू लंबू, ठीक है। Okay ji, you should be proud of yourself. तो वो आपको मोटिवेट कर रहे हैं कि आपको खुद पे गर्व होना चाहिए। जब भी पाले सोनिए, अच्छा तो आपको ना गले लगाना, या जब आप इन्हें गले लगाया करोगे तो मतलब इन्हें गुदगुदी हुआ करेगी बड़ी प्यारी सी। <laughs> ओए मेरी गोलू, तो वही आप गो, एक लंबू है एक गोलू है, वही कौन है, किसकी जोड़ी है ये? <laughs> ठीक है, नॉन स्टॉप लाफिंग। देखो मतलब आपकी कंपनी ऐसी होगी ना, आपके साथ बैठना उठना ऐसा होगा कि वो मुस्कुराते ही रहेंगे, वो हंसते ही रहेंगे। उनकी ज़िंदगी में ना ये कभी हुआ नहीं होगा इतना अच्छा, तो वो इसीलिए तो मतलब इतना स्पेशल फील करेंगे ना आपके साथ। सिंगिंग अ सॉन्ग, कहते हैं ना मेरे वो अच्छे दिन, वो अच्छे दिन भी उनके आप ही से होंगे, आपसे, ठीक है। Full control on each other, तो आप दोनों का एक दूसरे पे काफ़ी अच्छा कंट्रोल होगा, आप दोनों का मन भटकाव कभी नहीं होगा, आप दोनों जो एक दूसरे के हो गए सो हो गए, फिर कोई बीच में नहीं आ सकता। I have complete trust in you. देखो ये चीज़ तो आई थी, यहाँ पे ट्रस्ट भी आ रहा है, यहाँ पे ये भी चीज़ आ गई है। And now it's my turn, हा हा हा। तो ये ना आपके साथ काफ़ी गेम्स खेला करेंगे, मतलब आप वैसे भी काफ़ी गेम्स खेला करोगे ना साथ में, तो वो भी काफ़ी आप दोनों के लिए काफ़ी स्पेशल टाइम हुआ करेगा। कभी आप जीत गए, ये हार गए, फिर आपने इनको पनिशमेंट दी, ये नहीं देंगे, ये अगर देंगे भी ना तो बड़ी रोमांटिक सी देंगे आपको। <laughs> बिन तेरे, ये एक सॉन्ग है, अच्छा सॉन्ग है ये, सुन लेना, ठीक है। और लास्ट मैं इस मैसेज निकाल लेती हूँ आप लोगों के लिए। You are the precious star of my destiny. तो बस देख, देख लो कितने स्पेशल हो आप इनके लिए, कितने ज़्यादा स्पेशल रीडिंग आई है फॉर स्पेशल वंस। तो ये थी आज की एक बहुत ही स्पेशल रीडिंग सभी स्पेशल एंजल्स के लिए। अगर आप सबको अच्छी लगी हो लाइक्स पे कमेंट ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे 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 पाल्टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके SPOUSE AapkoShaadi ke Liye Kese Propose Karenge ना।
हर चीज़ देखेंगे, जो आएगी वही बताएंगे आपको, ठीक है। तो बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं, जैसे कि पाइल वन में बहुत सारी चीज़ें आई थी। तो मेरी कोशिश तो यही रहेगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बता सकूँ, भगवान जो भी चैनल देंगे यहाँ से भेजेंगे आप तक डिलीवर कर सकूँ। आगे आप सबका अपना भी है कि आप कितना कनेक्ट होते हो भगवान श्री कृष्ण श्रीमती राधा रानी से। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप भगवान का नाम लीजिए, फिर उसके बाद हम रीडिंग को शुरू करेंगे, ठीक है। हम्म <laughs> ठीक है। हम्म, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ तो बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है। मुझे ऐसा लग रहा है उनका विश्वास आपके अंदर विश्वास जगा देगा शादी को लेकर, प्यार को लेकर। Beginning of trust, awakening of trust आप में आएगी इनके आने से। मैं मुझे ऐसा लग रहा है कि या तो आप प्यार से करने से थोड़ा डरते हो, रिलेशनशिप से डरते हो, शादी से डरते हो, प्रपोजल से डरते हो, मतलब कुछ भी बात हो सकती है ना। तो एक कंप्लीट ट्रस्ट नहीं है आप जो भी देख रहे हो। आपके स्पाउस के आने से आप में ये विश्वास जागृत होगा। उनके विश्वास को देखकर, मतलब वो इतने पॉजिटिव होंगे कि आपके अंदर अगर कोई भी ऐसी हल्की फुल्की नेगेटिविटी भी होगी ना, देखो अगर आप भक्ति कर रहे हो तो तो स्वयं प्रभु रक्षा कर रहे हैं, लेकिन भक्ति थोड़ी थोड़ी कर रहे हो, थोड़ा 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 थोड़ा, तो वो कहते हैं ना कि अपने ही किसी वक्त को भेजते हैं सामने वाले को शुद्ध करने के लिए। तो या तो आप दोनों ही स्पिरिचुअलिस्ट हो गए, या फिर आप दोनों में से कोई एक स्पिरिचुअलिस्ट हो, होगा, कोई एक भक्ति में ज़्यादा आगे होगा, जिससे कि दूसरे की भी शुद्धि होगी। तो ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छी आई हैं, बहुत अच्छी आई हैं, ठीक है। हरे कृष्ण महामंत्र का जाप करते रहिए तो आपकी जो एक कनेक्टिविटी है श्री भगवान से, भगवान श्री कृष्ण से, श्रीमती राधा रानी से, वो बनी रहेगी और आप अपने आप ही शुद्ध होते रहोगे भगवान की कृपा अनुसार। लेकिन आपके स्पाउस का आना आपकी ज़िंदगी में कोई ऑर्डिनरी बात नहीं है। आपके स्पाउस का आना आपकी ज़िंदगी में, आपसे, आप में से बहुत लोगों की ज़िंदगी में देखिए बहुत लकी होगा। अगर एक स्पिरिचुअल बेसिस पे भी देखा जाए और एक मैरिज बेसिस पे भी देखा जाए तो बहुत ही शुभ होगा, बहुत शुभ, ठीक है। और शुभ वही है जहाँ पर कृष्णा हो, जहाँ पर भगवान हो। जहाँ भगवान नहीं वहाँ सब कुछ अशुभ है, वहाँ कोई शुभ नहीं है। तो ट्रस्ट, ट्रस्ट की शुरुआत, ट्रस्ट की अवेकनिंग होगी आपके अंदर, वो विश्वास आएगा रिश्तों को लेकर, प्यार को लेकर, परिवार को लेकर, साथ को लेकर, मैरिज को लेकर। वो एक विश्वास जागृत होगा अपने पर भी कि हाँ मैं इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा। कभी-कभी इंसान इसलिए भी डरता है कि उसको खुद पर विश्वास नहीं होता कि क्या मैं इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभा भी पाऊँगी या निभा भी पाऊँगा, क्या मैं एक अच्छी बीवी, एक अच्छा पति, एक अच्छा पिता या एक अच्छी माता बन भी पाऊँगी कि नहीं बन पाऊँगा या नहीं बन पाऊँगी। मतलब हमें कभी-कभी खुद को लेकर इनसिक्योरिटीज़ होती है, तो वो भी जो भी इनसिक्योरिटी है वो आपके स्पाउस आपके अंदर से निकालेंगे। आपको इनसे प्यार होने लग जाएगा, इनको आपकी आंखों में ये बात दिखने लग जाएगी। ये आपको रोकेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि इन्हें भी आपसे मोहब्बत करनी जो होगी। इनको आपकी आंखों में दिख जाएगा कि आप इन्हें पसंद करने लग गए हो, आप इन्हें चाहने लग गए हो। इनको ये चीज़ नोटिस ये कर लेंगे, बट इस चीज़ को लेकर ये ना आपको छेड़ेंगे कभी नहीं, बल्कि उस चीज़ को लेकर ये रिस्पेक्ट करेंगे, क्योंकि ये भी आपसे प्यार जो करते होंगे। शायद ये तब से आपको प्यार करते होंगे जब शायद आप इनकी ओर देखते भी नहीं होगे, जब आप इन्हें जानते भी नहीं होगे, जब आप इनसे बात भी नहीं कभी करी होगी। तो ऐसा हो सकता है कि आपके जानने से पहले ये आपको जान बैठे और फिर कभी एक टाइम फ्रेम के बाद आपकी और इनकी शुरुआत हुई बात करने की। तो ये भी यहाँ पे पॉसिबिलिटी आ सकती है। नहीं तो ये पॉसिबिलिटी में हम देख सकते हैं कि आप कोई इंसान किसी के लिए अगर इतना कर रहा है ना, कहीं ना कहीं उसके दिल में एक स्पेशल जगह वो बनाए रखे है वो इंसान। तो आप इनकी ज़िंदगी में वो स्पेशल जगह तो बनाए रखो। क्यों? क्योंकि ना इन्हें पता होगा आप अंदर से बहुत मासूम हो, आप अंदर से बहुत ही ज़्यादा कंपैशनेट हो। जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, उनका दिल बिल्कुल सच्चा होता है, उनके दिल में किसी के लिए कोई कड़वाहट नहीं होती, कोई दिखावा नहीं होता, बिल्कुल ऐसे ही है आपका भी। आपके अंदर भी किसी के लिए कोई ऐसी कड़वाहट नहीं है, ठीक है। आप कभी किसी के लिए बुरा करने की नहीं सोचते हो, आप हमेशा ये चाहते हो कि सब सब अच्छा रहे, सबके साथ अच्छा रहे, सबके साथ भगवान रहे, ऐसा। अगर ये भाव है ना आपका, ये अगर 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 इफ़ अगर अगर, अगर आपका ये भाव है तो आपके स्पाउस को आपसे पहले ही प्यार हो जाएगा। तो जब वो ये देखेंगे कि आपको इनसे प्यार होने लगा तो वो आपको रोकेंगे नहीं, क्योंकि वो चाहेंगे कि आप उनसे भी कोई ऐसा व्यक्ति प्यार करे जो इतना प्यारा हो। दुनिया में ऐसे अच्छे लोग मिलने बहुत मुश्किल है, उनको पता है। और आप दोनों को एक दूसरे की गुडनेस की बहुत कद्र होगी। कभी कभी क्या होता है, हम अच्छाई तो दिखाते हैं लेकिन सामने वाला हमारी अच्छाई की ना कभी वैल्यू नहीं करता। बट यहाँ पर ये नहीं होगा, यहाँ पर ये चीज़ होगी कि देखिए साइंस होते हैं सारे। लोग पूछते हैं क्या साइंस होंगे, जो रीडिंग आ रही है ना यही साइंस होते हैं, यही इसी तरीके से आप पहचान सकते हो आपके लिए कौन है और कौन नहीं है। आप इंसान के व्यवहार से पहचान सकते हो कि वो आपके लिए ठीक है कि नहीं है। सीधी सी बात है, सिंपल सी बात है, उसका व्यवहार, उसका आचरण। कभी सत्संग सुनते हो तो आचरण पे बहुत फोकस करा जाता है। बुरे आचरण है तो बुरी संगत, बुरा व्यक्ति, मत मत उसके साथ संग करो। लेकिन अगर उसके अच्छे आचरण है जिससे आपकी ज़िंदगी सुधर रही है तो उसके साथ आप उठो बैठो, उसके साथ आप बात करो। जो हरि का है उससे बात करो, जिसे भक्ति करनी ही नहीं है उसके साथ रहकर अपनी भक्ति भी और अपना मन भी अशुद्ध हो जाता है। ठीक है, ठीक है। तो बहुत ही यहाँ तक तो अच्छी रीडिंग आई है। इसके आगे अगर हम देखें तो आपको प्रपोज़ कैसे <laughs> करेंगे। देखिए उनके मन में भी एक डर होगा, उन्हें भी ना, जैसे कहते हैं ना कि जब आप किसी से प्यार करने लग जाओ और आपको उसके साथ शादी करनी है, उसको शादी के लिए प्रपोज़ करना है, तो आपके अंदर नर्वसनेस ज़रूर आती है, ज़रूर आती है, ठीक है। तो ये नर्वसनेस को दूर करने के लिए ना वो किसी बड़े जो होंगे उनसे उम्र में भी और तजुर्बे में भी, वो उनकी गाइडेंस लेंगे कि अब मेरे मेरे मन में ऐसा कुछ है तो मैं इसे कैसे क्लैरिफाई करूँ, कैसे मतलब मैं बताऊँ और कैसे जानूँ कि उन्हें भी मुझसे मतलब प्यार है कि नहीं है, मैं शादी के लिए डायरेक्ट प्रपोज़ करूँ कि नहीं करूँ। <laughs> तो उनके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे जो कि उनके क्लियर भी होंगे। एंड फाइनली वो बहुत ही पेशेंटली, बहुत ही धीमे से, मतलब कानों कान किसी को खबर भी नहीं होगी, आप तक को भी खबर नहीं होगी, उनको भी नहीं खबर वो होने देंगे खुद को कि आज उनको propose करना है आपको। मतलब वो इस बारे में ना कहीं कुछ ना बात करेंगे खुद से भी, जैसे उनको अकेले होते हैं ना, हम एक, एक अपने आप से भी बात करने लग जाते हैं, यार मुझे कल propose करना है, क्या होगा। मतलब वो खुद से भी ऐसे बात नहीं करने वाले हैं, वो बस डायरेक्ट आपके पास आएंगे। पहले वो बिल्कुल जैसे नॉर्मली कैजुअली बात करते करेंगे, एंड then हो सकता है वो जब आपको propose करें ना, वो मोमेंट ऐसा हो सकता है कि पहली बार वो आपको ना बहाने बनाकर रोकें अपने पास। कभी कोई बहाना बना रहे हैं, कभी कुछ बहाना बना रहे हैं, कभी कुछ कह रहे हैं, कभी कुछ, कि आप बस रुक जाओ थोड़ी देर और। तो वो हिम्मत जुटा के बस आपको बोल देंगे। बस वो बात को, टाइम को ना बस आपके साथ स्पेंड करना चाहते होंगे, किसी न किसी बहाने से ना वो आपको रोकना चाहते होंगे। और जब वो आपको रोकेंगे ना, आप इतना तो समझ जाओगे कि ठीक है अभी इनका मन नहीं है तो मैं रुक जाती हूँ, मैं रुक जाता हूँ। और जब आप रुकोगे तब वो, वो पते की बात करेंगे कि हाँ उनको आपसे बहुत पहले से प्यार है और ये प्यार ने भी उनकी ज़िंदगी में बहुत इम्प्रूवमेंट्स करे हैं। उनके अंदर जो भी पेनफुल ऐसी चीज़ें थी, कुछ भी उनके अंदर इल्यूजन्स थे, तो आपके प्यार ने, आपके साथ ने, आपकी दोस्ती ने वो सब निकाल फेंके हैं। और अब वो दिल से चाहते हैं कि वो आपको as a wife, as a husband प्यार करें। वो आपको ऐसा propose कर सकते हैं। और जब वो आपको ऐसा propose करेंगे ना, you will be shy. आप देखो, आप शर्मा जाओगे, आप शर्मा जाओगे, आप उनसे अपनी नज़रें चुराने लग जाओगे। और आप जैसे कहते हैं ना छोटे बच्चे बिल्कुल ऐसा सहम से जाता है, बिल्कुल ऐसा डर के बारे नहीं सहमोगे, आप बड़े शर्मा जाओगे उस टाइम पर। और वो उस चीज़ की ना बहुत रिस्पेक्ट करेंगे। वो कहेंगे कि जी आप पूरा वक्त लीजिए, आपकी न, आप नज़रें नहीं मिला पा रहे होगे, आप इतने शर्मा चुके होगे। वो आपको पूरा वक्त देंगे कि ठीक है, I know अगर आपको मेरे इस चीज़ से डर लग रहा है या आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत जल्दी कर दी तो मुझे माफ़ कर दीजिए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि अभी मुझसे रहा नहीं जा रहा है ये कहे बिना, और मुझे लगा कि ये सही वक्त है कहने का, तो इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा सोच समझ के और पूरी आज्ञा से, बड़ों की आज्ञा से, पूरा मतलब जिसके साथ ये डिस्कस करके आए होंगे, पूरी आज्ञा के साथ मैंने ये फ़ैसला लिया है। मतलब ये बस आपसे पूछा है।
ठीक है, लेट लेट सी क्या आपका रिएक्शन होगा, आप क्या उनको बोलोगे। तो ऑब्वियसली आपके स्पाउस है तो आप उन्हें हाँ ही बोलोगे, लेकिन मतलब वो कैसे होगा वो देखते हैं। ट्रस्ट, आपको है ना उनकी हर एक वर्ड पर ट्रस्ट ज़रूर होगा। वो पहला ऐसा मोमेंट होगा जहाँ आप डरोगे नहीं, जहाँ देख वही चीज़ आ रही है ना कि वो आपके अंदर से डर निकाल देंगे ये सब चीज़ों को लेकर, तो आप उनकी बातों पे ट्रस्ट करोगे। आपको पता होगा कि ये जो भी बोल रहे हैं ना ये सच बोल रहे हैं, ये सच बोल रहे हैं। तो यस, आप उन्हें अपनी ज़िंदगी में आन, आने दोगे, जिससे कि आप अगर आपको ही पता होगा अगर आप इन्हें ना बोलोगे ना आपका दिल दुखेगा, और जब दिल दुखता है ना it means प्यार है उसके लिए। तो आपको ये चीज़ महसूस हो जाएगी कि अगर मैंने ना बोला ना मेरा ही दिल दुखेगा, तो कहीं ना कहीं मुझे भी प्यार है उनसे। आपको ये महसूस हो जाएगा अंदर से। कहते हैं ना कि भगवान अपने आप महसूस वो चीज़ करवा देंगे। और जब आप सब कुछ याद करोगे कि हर एक परेशानी में ये आपके साथ रहे हैं, हर एक परिस्थिति में ये आपके साथ रहे हैं, आपको समझा है, कभी इन्होंने आपको आपकी चीज़ों के लिए ब्लेम नहीं करा, कभी भी इन्होंने आपको क्रिटिसाइज़ नहीं करा, बल्कि हमेशा इन्होंने आपके अंदर एक पॉजिटिविटी भेजने की कोशिश करी है। तो ऐसे कैसे आ, आप इन्हें नो, ना कर दो। हर वो रीज़न आपको दिख रहा होगा कि हाँ मैं इसे हाँ कर सकती हूँ, हाँ मैं इसे हाँ कर सकता हूँ। हर वो रीज़न आपके सामने होगा, हर एक रीज़न। और सबसे बड़ा यही रीज़न होगा कि अगर मैंने ना कर दिया ना मुझे ही दुख होगा, क्योंकि इन आपको भी इनसे प्यार हो जाएगा। पता भी नहीं चलेगा कि कब वक्त के साथ साथ इतना गहरा प्यार आप दोनों का हो गया एक दूसरे का। लेकिन यहाँ पे ये कपल आ रहा है, ठीक है, तो आप दोनों एक दूसरे के लिए बहुत लकी कपल हो गए और स्पिरिचुअल भी बहुत हो सकते हो आप दोनों, ठीक है। तो इस तरीके से वो आपको प्रपोज कर सकते हैं। लेट्स सी कुछ मैसेजेस, बहुत अच्छी रीडिंग आई है आज की। पाइल वन भी बहुत ही खूबसूरत थी एंड पाइल टू भी बहुत ही खूबसूरत आई है आप सबके लिए। आपके लिए एक सॉन्ग आ रहा है, मेरे रश्क के कमर तूने पहली नज़र जब नज़र से मिलाई मज़ा आ गया। <laughs> ज़रूर सुनना, बहुत ही प्यारा सॉन्ग है। I am addicted to you, your smile, touch and your love. तो भाई वो तो उनको तो ना आदत सी होगी आपकी, आपके मुस्कुराहट की, आपके स्पर्श की और आपके प्यार की। अब वो ये रह नहीं सकते हैं इसके बिना, ठीक है। डीप पेन, डीप पेन, बहुत दर्द, दर्द है किसी में, और दर्द दोनों में होगा, लेकिन वो दर्द मिटेगा तब जब ये विश्वास पैदा होगा।
ठीक है, तो बहुत पेनफुल टाइमिंग्स आप दोनों ने देखी होंगी अपनी लाइफ में। फीलिंग वेरी स्पेशल, आप बहुत स्पेशल फील करोगे उस दिन जिस दिन ये आपको propose Karenge डेफिनेटली। ठीक है, एक दूसरे एक दूसरे के ना कभी कभी खींचातानी करा करोगे आप दोनों, तो कह सकते हैं काफ़ी चाइल्डिश कपल भी हो गए आप दोनों। ठीक है, बहुत अच्छी रीडिंग है ये। You feel, you can feel natural warnings, nature warnings. देखो मतलब जैसे कहते हैं ना, प्रकृति भी आपको ये इशारा करेगी कि यही है आपके लिए, भगवान भी इशारा करेंगे कहीं ना कहीं कि यही है आपके लिए। मैं कह रही हूँ ना, रीजंस दिखेंगे आपको, वो हिंट्स, वो इशारे नज़र आएंगे, बस वो देखने की पहचान आपको होनी चाहिए। ठीक है, उनकी एक बहुत ही हिडन फीलिंग बताऊँ तो चीक एंड चिन किसेस। <laughs> आपके गालों पे और आपकी ठोड़ी पे उनको किसेस करना बहुत पसंद होगा। बहुत क्यूट है ये, ये अटेम्प्ट इनका, तो बड़े प्यारे से होंगे ये। ठीक है, बॉय, तो बॉय मे बी बेबी को लेकर एनर्जी आ रही हो, पहला बेबी बॉय हो सकता है। सेटिस्फैक्शन एट सोल लेवल, मतलब आपके ना मतलब राहत मिल जाएगी अंदर से इनके, इनके प्यार को पाकर, आपको राहत मिल जाएगी इनका साथ पाके। अभी अभी जो अधूरा है ना वो पूरा हो जाएगा। सॉफ्ट हार्टेड, आप तो हो ही सॉफ्ट हार्टेड, आपके स्पाउस भी बहुत सॉफ्ट हार्टेड होंगे। लास्ट मैसेज और देख लेते हैं। आ जाओ मेरी तमन्ना बाहों में आओ, ये एक सॉन्ग है। तो ये एक बहुत ही प्यारी रीडिंग आई है आप सबके लिए। I hope आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी आज की रीडिंग। थोड़ी सी बड़ी करने की कोशिश करी थी, तो बताइएगा रीडिंग कैसी लगी। अभी के लिए बाय, ठीक है। जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे।